हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी मैं channel the real study club में। दोस्तों, जैसा कि सभी बच्चों को पता लग गया है कि एडमिट कार्ड रिलीज़ हो चुका है 3rd semester वाले बच्चों का। तो अब आपको करना है oberegistration, और किस तरह से करना है पूरा प्रोसेस बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। तो उस वीडियो शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखना और चैनल को जरूर subscribe कर लेना, ठीक है। जो भी हेल्प होगी, क्वेश्चन के आंसर सब कुछ मिलेंगे, तो चैनल subscribe कर लेना। आपको oberegistration किस तरह से करना है तो शुरू से लेकर एंड तक पूरा प्रोसेस देखिए। तो जैसे ही आप अपना obe portal open करेंगे Sol का, तो आपको यही वाला पोर्टल ओपन करना है। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो आपको यही पोर्टल ओपन करना है Sol का, ठीक है। और फिर आपको इसके ऊपर क्लिक करना है न्यू रजिस्ट्रेशन। न्यू रजिस्ट्रेशन सभी बच्चों को करना है, ठीक है। तो न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से आपका पेज ओपन होके आ जाएगा। तो यहाँ पे मोड सेलेक्ट करेंगे सेमेस्टर, तो सेमेस्टर सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि आप सेमेस्टर बच्चे हो तो सेमेस्टर सेलेक्ट करेंगे। और कौन सा कोर्स है आपका, BA program, BCom program, BCom honours, ठीक है। तो हम बीए प्रोग्राम सेलेक्ट कर लेते हैं। और name as per the admit card, यानी जो एडमिट कार्ड पे नाम लिखा हुआ है एक एक वर्ड देख लेना क्या लिखा हुआ है, तो वही आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। एडमिट कार्ड के अनुसार ही आपको यहाँ पे अपना नाम लिखना है यहाँ पे। और यहाँ पे लिखना है अपना एग्जामिनेशन रोल नंबर जो आपके एडमिट कार्ड पे लिखा हुआ है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे लिखा हुआ था एडमिट कार्ड पे एग्जामिनेशन रोल नंबर। तो यहाँ पे देखिए, जैसे ही एडमिट कार्ड ओपन करेंगे तो यहाँ पे लिखा है एग्जाम रोल नंबर। तो आपको ये वाला एग्जाम रोल नंबर लिखना होगा जो अभी मैंने दिखाया वो भी रजिस्ट्रेशन में। तो यहाँ पे ये एग्ज़ाम रोल नंबर डाल देंगे और सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद में यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालना होगा। जो नेक्स्ट स्टेप आपका होगा, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालना होगा जो चालू है और जो आपने पिछली बार डाला था, ठीक है। तो ध्यान रखना, जो आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर चालू है तो आपको वही ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डालना है जो आपने पहले डाला था। अगर किसी बच्चे का खो गया है, नहीं है ईमेल आईडी वाला, भूल गया है पासवर्ड, तो दोस्तों आप लोग अपना नया ईमेल आईडी और नया मोबाइल नंबर अपडेट कर सकते हैं। तो ये लिंक आपके स्टूडेंट डैशबोर्ड पे मिल जाएगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए नीचे ही लिंक मिल जाएगा। ये आपको ये ऊपर एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए हो गया और नीचे ये मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी अपडेट करने के लिए हो गया। अगर किसी बच्चे के पास ओटीपी नहीं आ रहा है तो पहले वो अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर अपडेट कर ले। अगर भूल गया है तब भी पहले वो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर अपडेट कर ले। ये आपके स्टूडेंट डैशबोर्ड पर ऑप्शन आ जाएगा। जैसे ही आप लोग ईमेल आईडी मोबाइल नंबर डालोगे तो आपके पास एक ओटीपी आएगा, तो वो ओटीपी सबमिट करना पड़ेगा आपको, आपके मोबाइल नंबर पे या आपके मेल पे वो एक ओटीपी आएगा। उसके बाद में फिर इस तरह से ऑप्शन आएगा सेट योर पासवर्ड। तो दोस्तों पासवर्ड आपको वही डालना है जो आपको याद हो, ठीक है। ये जैसे मान लीजिए एट, एट द रेट करके 1 2 3 अपना नाम डाल दीजिए, एट द रेट डाल दीजिए, तो इस तरह से आपको अपना पासवर्ड डालना होगा, ठीक है। यूनिक पासवर्ड डालना जो आप सभी को याद रहे। पासवर्ड डालने के बाद में फिर इस तरह से लिखा हुआ आएगा। तो यहाँ पे इस तरह से लिखा हुआ आएगा आपके डैशबोर्ड पे ग्रेड, ठीक है, ग्रेड और आपका oberegistration सक्सेसफुली हो चुका है। फिर इसके बाद आप अपना स्टूडेंट डैशबोर्ड लॉगिन कर सकते हो। फिर आपका स्टूडेंट डैशबोर्ड कुछ इस तरह से ओपन होकर आएगा। और दोस्तों आपको अपना question paper kaise download करना है और answer sheet kaise upload करनी है वो वीडियो मैंने पहले ही बना रखी है, उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वो वीडियो भी देख सकते हो कि question paper kaise download होगा, answer sheet kaise upload होगी। तो आपका ये oberegistration सक्सेसफुली हो चुका है। जब भी आपका एग्जाम होगा तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है, obeexam के ऊपर। और किस तरह से answer sheet upload करनी है, question paper download करना है, सारी इन्फॉर्मेशन वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। तो चैनल subscribe कर लेना, जो भी हेल्प होगी आपको मिलती रहेगी, ठीक है। एग्जाम के समय जो भी हेल्प होगी तो चैनल subscribe कर लेना।